विजय थलापती कहते हैं सलमान वापस आ गए और बॉलिवूट का बादशा सलमान खान टाइगर बनके वापस आया है इस बार एडवास बुकिंग बता रही है के टाइगर थ्री ब्लॉक पास्टर बन चुकी है वहीं साउथ में भी थेटर्स हाउसफुल होना शुरू हो विजय थलापती कहते हैं टाइगर का मुकाबला कोई नहीं कर पाएगा और इस बार बॉलिवूट के सारे रिकॉर्ड खत्रे में है क्योंके टाइगर शिकार करने आ गया है टाइगर मूवी में सलमान खान को दोखेबास एज़न्ट दिखाया गया है जो के अपनी फैमिली इंडिया में तहल का मचा दिया है दोस्तों टाइगर टेलर ने हर किसी को दीवाना बना दिया है और इस मूवी का हर कोई बेसबरी से इंतिजार कर रहा है वही इस मूवी को राजसभा के पॉलिटिकल पार्टीज भी सपोर्ट कर रही है यानि कि अब इंडिया में जवान क के बाद टाइगर ही ऐसी मूवी है जिसको काफी जादा लोग पसंद करने वाले हैं। आपको टाइगर का टेलर देखकर लग रहा होगा कि इसमें काफी जादा तवाई होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इमरान हाश्मी को एक पाकिस्तानी टेलरिस्ट दिखाया गया है जो के कहानी के मुताबिक इंडिया और टाइगर को बरबात करना चाहता है। और उसी दोरान टाइगर को भी पाकिस्तान की हुफिया जेल में केद किया जाता है, अब उसको पठान कैसे अब इस बार तो पठान और टाइगर आएंगे तो मानो बॉक्स आफिस फटने वाला है। कमेंट में लाजमी बताना क्या सलमान भाई जवान और पठान का रिकॉर्ड तोड़ने वाले हैं? क्या बॉलिवुड को एक नया हिस्टारिक रिकॉर्ड मिलने वाला है? कमेंट में लाजमी लिखना है। अगर पसंद आई हो तो लाइक लाजमी करना धन्यवाद। अगर पसंद आई हो तो लाजमी करना है। अगर पसंद आई हो तो लाजमी करना है। अगर शत्ष पसंद दिर तो लाजमी करना है। अगर खर्गर संद संद 名 है।